नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो की जो हमारी जानकारी है वो ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए है जो कि सॉफ्ट ड्रिंक का सेवन करते हैं। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो कि सॉफ्टड्रिंक को पीते हैं या फिर रोज़ डेली इसका उपयोग करते हैं तो ये जानकारी खास तौर पर आप लोगों के लिए है। बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी है दोस्तों, बिल्कुल भी स्किप ना करें। अगर आप सॉफ्टड्रिंक पीते हैं तो इस जानकारी को पूरा ज़रूर सुनें, क्योंकि ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित हो सकती है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको सॉफ्टड्रिंक से होने वाले ऐसे नुकसानों के बारे में बताने वाले हैं जिसके बारे में ज़्यादातर लोगों को पता नहीं होता है। इस कारण वे सॉफ्टड्रिंक का निरंतर प्रयोग करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं और अपने शरीर को ख़राब बनाते जा रहे हैं। अब इससे शरीर किस प्रकार से ख़राब होता है, क्या-क्या इसके नुकसान होते हैं, वो सारी अहम जानकारी आज की इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। दोस्तों, आपका स्वास्थ्य बहुत ही अनमोल है और सॉफ्टड्रिंक पीकर उसे बर्बाद करना आपके लिए कोई समझदारी की बात नहीं है। जितना हो सके इस सॉफ्टड्रिंक से दूर रहें। अगर आप कोशिश करेंगे तो आप अपनी इस बुरी आदत को छोड़ देंगे, क्योंकि बुरी आदत कोई भी छोड़ना ज़्यादा मुश्किल नहीं होता है, बस मन में विश्वास होना ज़रूरी है। ख़ास तौर पर जब जब आपको इससे होने वाले नुकसानों के बारे में पता चल जाए तब तो इसे आप ज़रूर छोड़ें। तो चलिए अब दोस्तों आपको बताते हैं कि इस सॉफ्टड्रिंक को पीने के क्या-क्या भयंकर नुकसान होते हैं। दोस्तों, सॉफ्टड्रिंक आपकी हड्डियों से कैल्शियम को सोखने का काम करती है, जिससे हड्डियां आपकी कमज़ोर और भंगुर हो जाती हैं। जी हाँ, सॉफ्टड्रिंक में फास्फोरिक एसिड मिला हुआ होता है जो कि अम्लीय होता है। ये हड्डियों से कैल्शियम को सोखता है। कैफीन भी कैल्शियम सोखने का काम करता है, जिससे हड्डियों पर बहुत ही ज़्यादा बुरा असर पड़ता है। दोस्तों, निरंतर आपकी हड्डियां कमज़ोर हो जाएंगी। कैल्शियम की कमी होने से हड्डियों का कमज़ोर होना एक सामान्य बात है। ऐसे में हड्डियों के लिहाज से देखा जाए तो सॉफ्टड्रिंक बहुत ही बुरी चीज़ है, जितना जल्दी हो जाए इसको छोड़ दें। बात करते हैं इसके दूसरे साइड इफेक्ट की। दोस्तों, सॉफ्टड्रिंक हड्डियां तो कमज़ोर करती है, उसके अलावा वजन भी आपका बढ़ाती है। जी हाँ, सॉफ्टड्रिंक पीने से वजन बढ़ता है। सॉफ्टड्रिंक में भरपूर मात्रा में शुगर पाई जाती है और ये मात्रा आपको मोटा करने के लिए पर्याप्त है। दोस्तों, मोटापा तो सॉफ्टड्रिंक से होने वाली एक प्रत्यक्ष बीमारी है जो दिख जाती है, लेकिन उन बीमारियों का क्या जो मोटापे की वजह से होती है, वो बीमारियां तो आपको नहीं दिखेंगी। केवल मोटापा ही नहीं, मोटापे के अलावा भी बहुत सारी अंदरूनी बीमारियों को ये पैदा करती है जो कि हमें दिखती नहीं है। मोटापा एक प्रत्यक्ष बीमारी है जो हमें दिख जाती है। इसके अलावा दोस्तों, ये डिप्रेशन और तनाव का भी कारण बन सकते हैं आप इसको पीने से। जी हाँ, क्योंकि सॉफ्टड्रिंक पीने से व्यवहार पर बहुत ही बुरा असर पड़ता है। इससे तनाव और डिप्रेशन होने का खतरा होता है। सॉफ्टड्रिंक में मिलाए गए रासायनिक तत्वों से दिमाग के रासायनिक कंपोजिशन पर बहुत ही बुरा असर पड़ता है। ऐसे में सॉफ्टड्रिंक का अधिक सेवन करने से भविष्य में आपको डिप्रेशन और तनाव का खतरा बना रह सकता है।
दोस्तों, जो लोग पहले से ही मोटे हैं और उनके परिवार में पहले भी कोई डायबिटीज़ से पीड़ित रह चुका है तो उसे सॉफ्टड्रिंक एकदम से नहीं पीनी चाहिए, बल्कि इससे दूरी बना लेनी चाहिए, क्योंकि सॉफ्टड्रिंक में जिस मात्रा में शुगर मौजूद होता है वो आपके लिए खतरनाक साबित हो सकता है। इससे सीधा सीधा आपको डायबिटीज़ होने का खतरा हो सकता है। दोस्तों, सॉफ्टड्रिंक का असर आपकी किडनी पर भी पड़ता है। जी हाँ, इससे आपकी किडनी की सक्रियता पर बहुत असर पड़ता है और उसके फंक्शन पर भी बहुत असर पड़ता है, जिसका असर आपके पूरे शरीर पर देखने को पड़ेगा और आपकी किडनी धीरे-धीरे ख़राब होने लगती है। किडनी को अगर आपको सही रखना है तो सॉफ्टड्रिंक से आपको दूरी ज़रूर बनानी पड़ेगी। तो दोस्तों, देखा आपने किस प्रकार सॉफ्टड्रिंक आपके शरीर के विभिन्न हिस्सों के लिए किस-किस प्रकार से जिम्मेवार होती है उनको ख़राब करने के लिए। तो दोस्तों, सॉफ्टड्रिंक को अगर आप बिल्कुल ही लिमिटेड पीते हैं तो कोई नुकसान नहीं है, लेकिन अगर आप इसका रोज़ डेली सेवन करते हैं तो ये आपके शरीर को ज़रूर नुकसान पहुंचाती है। तो ऐसे में सतर्क रहें, इससे दूरी बनाए रखें, बहुत कम मात्रा में इसका यूज़ करें। कभी-कभार आप करते हैं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन अगर बहुत ज़्यादा अगर आप इसका सेवन करेंगे तो आपके शरीर को नुकसान ज़रूर भुगतने को मिलेगा। तो दोस्तों, यही थी हमारी आज की जानकारी आप सभी लोगों के लिए। उम्मीद करता हूँ वीडियो और जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो और जानकारी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं। मुलाकात होगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। बहुत बहुत धन्यवाद।